Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
वैदिक काल या वैदिक काल बुद्ध और महावीर के समय में और उससे कुछ पहले तक जो समय था, जो काल था, जो संखति थी, जो कल्चर थी, जिसको बाद में संस्कृति कहा गया, उस सभी को वैदिक काल या वैदिक काल बोला जाता है। यानी बुद्ध के आसपास के समय को, महावीर जैन के आसपास के समय को वैदिक काल या वैदिक काल बोला जाता है। वैद शब्द या वैदिक शब्द पाली में पुरानी भाषा में नहीं है, दो मात्रा वाला, जिस पे दो मात्रा लगी होती है, पर वेद शब्द होता है। एक मात्रा के सारे शब्द पाली के पुराने भारत के शब्द हैं। तो वेद काल यानी वैदिक काल का मतलब है कि जब हमारे समण लोग, भारत के समण लोग, चाहे समण महावीर जैसे संत हैं, चाहे समण बुद्ध जैसे संत हैं, या और भी जो साठ प्रकार के संत रहे हैं उस समय के, वो जो वेदनाओं पे गणवेषण करते थे, गणना करते थे, उनकी खोज करते थे, उनको जानते थे कि कैसे शरीर पर वेदनाएँ काम करती हैं, संवेदना है, दुर्वेदना है, कैसी वेदना है, अच्छी वेदना है या खराब वेदना है। तो जो वेदनाएँ होती थीं, यानी जो सेंसेस होते थे, वो कैसे काम करते हैं किसी मनुष्य पे या किसी जीव पर, जानवर पर, इसके अध्ययन से, इसके अध्ययन से, इसके गणवेशना से, इसकी गणना से, इसकी एनालिसिस से, जो वातावरण, जो संखति और जो समय का काल था, उसको वैदिक काल या वैदिक काल बोलते हैं, यानी वेदनाओं का समय। बुद्ध का एक नाम वेदंतगु या वेदंगगु है। वेदंगगु या वेदंतगु का मतलब है कि वेदनाओं के अंत तक जानने वाला गुरु। और जितनी भी ये वेदिका हैं या वेदनाएँ हैं या वेदेती है या वेद के जितने भी शब्द हैं, वो सारे पाली में मिलते हैं। <clears throat> लगभग पंद्रह सोलह शब्द हैं शब्द हैं जो मिलते हैं। इसलिए जो वैदिक काल है उस समय के समय को बोला जाता है। और जो उस समय बुद्ध और महावीर से पहले जितना भी कुछ वेदनाओं के ऊपर रिसर्च हुई, वेदनाओं के ऊपर सर्च हुई, या जो उनकी जानकारियाँ इकट्ठी हुई, कैसे, जैसे मिर्च खाने पर कैसी वेदना आती है, चांटा खाने पर कैसी वेदना आती है, अपशब्द या गाली खाने पर कैसी वेदना आती है, प्रशंसा करने पर कैसी वेदना आती है, किसी को बिना मेहनत के अगर सामान मिलता है तो कैसी वेदना आती है, चोरी करने पर कैसी वेदना आती है, हत्या करने पर कैसी वेदना आती है, व्यभिचार करने पर कैसी वेदना आती है, शराब पीने पर शरीर में कैसी वेदनाएँ उत्पन्न होती हैं, सोते समय कैसी वेदनाएं होती हैं, जगते समय कैसी वेदनाएं होती हैं, बीमारी के समय कैसी तड़फन और कैसी वेदनाएं होती हैं, शादी ब्याह के समय कैसी वेदनाएं होती हैं, सेक्स के समय कैसी वेदनाएं होती हैं, बुढ़ापे में कैसी वेदनाएं होती हैं, बचपन में कैसी वेदनाएं होती हैं, पत्ती को खाकर कैसी वेदना है, पेड़ को खाकर कैसी वेदना है, अलग-अलग प्रकार की जड़ी बूटी फल खाकर कैसी वेदना है, गर्म पानी पीकर कैसी वेदना है, ठंडी पानी को पीकर कैसी वेदना है, ठंड में कैसा अनुभव होता है, गर्मी में कैसा अनुभव होता है, ये सारा का सारा जितना भी वेदनाओं पर अध्ययन था, इस वेदनाओं के अध्ययन को कई भागों में बांटा गया, जिसमें समण लोगों की वेदनाएं, जिसको साम यानी साम माने काले लोग होते थे तो साम वेदनाएं, जिसमें सीधी वेदनाएं होती थी जिसको ऋजु वेदना बोलते थे, ऋजु वेदनाओं का ग्रंथ होता था। आयु बढ़ाने वाली आयु वेदनाएं होती थी जिसको आयुर्वेद के नाम से जाने लगे। ये अलग-अलग तरह की जो वेदनाएं हैं उनके सबके ज्ञान को जो कंठस्थ होता था, जो बोलकर एक दूसरे को बताया जाता था या दवाओं के रूप में, इलाज के रूप में किया जाता था, उस पूरे काल को जो वेदनाओं के अध्ययन का काल था वैदिक काल बोलते हैं, जो बुद्ध का काल है, जो महावीर का काल है, जो आज भी चलता है, क्योंकि आज भी हम वेदनाओं का लगातार अध्ययन करते हैं। इसलिए कोई व्यक्ति ये कहे कि ये वैदिक काल का है तो इसका मतलब बुद्ध के काल का है, क्योंकि बुद्ध ने वेदनाओं के अंत तक का अध्ययन किया। एकमात्र सिद्धार्थ गौतम ही ऐसे थे जो बाद में बुद्ध बने, जिन्होंने शरीर पे आने वाली वेदनाओं का, जाने वाली वेदनाओं का अंत तक अध्ययन किया और वेदनाओं के पार भी गए। इसलिए उनको वेदांत पारगु भी बोलते हैं, यानी वेदनाओं के पार जाने वाले गुरु भी बोलते हैं। ये भी नाम बुद्ध का ही है। इसलिए अगर आपको कोई कहे कि ये वैदिक काल या वैदिक संस्कृति या वैदिक कल्चर या वैदिक समय या वैदिक लोग, तो वो सीधे-सीधे बुद्ध और महावीर से संबंधित है, उनकी वेदनाओं से, उनकी वेदनाओं के अध्ययन से संबंधित है। जो वेद चलते हैं भारत में, उसमें वेदनाओं का बहुत थोड़ा सा जिक्र है, बाकी उसमें इतिहास का जिक्र है। इतिहास को और वेदनाओं के जिक्र को मिलाकर जो बातें बताई जाती हैं वो अलग-अलग सब्जेक्ट पे अलग-अलग आधारित हैं। आप अगर उन्हें अलग-अलग तरह से देखोगे तो वेदनाओं के अध्ययन में व्यक्तिवाद नहीं होता, व्यक्ति का जयकारा नहीं होता, लड़ाई और मार धार का कहीं कोई जिक्र नहीं होता, सामाजिक बातें नहीं होती, सामाजिक ज्ञान का अध्ययन अलग चलता है, लड़ाई मार धार का जो है वो अलग चल, चलता है, वार का, युद्ध का, और जो वेदनाओं का है वो अलग चलता है। पर जो टोटल जिसको बोलते हैं कि वैदिक काल, वो वही काल है। इसलिए अगर आपसे कोई कहता है कि वैदिक संस्कृति या वैदिक घटना या वैदिक काल या वैदिक लोग, तो वो समण लोग हैं, समण धम्म है, समण काल है और समण संघति है। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।